उनको नंगा कर रही हूँ, उनकी औकात मैं उनको बता रही हूँ, पाकिस्तानियों की जो उनकी हकीकी औकात है वो उनको बता रही हूँ। इस वजह से वो बहुत ही आग बबूला हो गए हैं, उनको समझ में नहीं आता हम क्या करें क्या ना करें, जो भी मन में आता है वो बोल देते हैं। उनको इतना बताऊँ कि सोच समझ के बोला करो, यहाँ कोई बेवकूफ़ नहीं रहते, यहाँ सब समझदार रहते हैं। तुम पहले कहाँ गए थे, पहले कहाँ गए थे, अब क्यों जागे हो? पूरे एक साल के बाद तुम्हें याद आई है। पहले तो आ जाते, तुम इतने अच्छे सच्चे थे, तुम्हें पता था मैं ये हूँ मैं वो हूँ, तो तुम पहले आ जाते। जब एक चाल चली वो कामयाब नहीं हुई, फिर दूसरी चाल चली वो कामयाब नहीं, फिर तीसरी चाल चली कामयाब नहीं हुई, फिर चौथी, फिर अब पांचवी की ये चला रहे हो। तुम लोग साजिशें करते जाओ, हम यूं ही खुश रहेंगे, यूं मुस्कुराते रहेंगे और तुमको जलाते रहेंगे। दूसरी बात, उनको आग लगी है, हम इतने खुश हैं, वो हर तरह की चाल चल रहे हैं, उनकी चाल कामयाब नहीं हो रही, तो वो सोच रहे हम करें तो क्या करें। उस बुढ़े को कहूँगी तू हैदर का अपना अपना रिश्तेदार था, हैदर और तुम लोग एक ही गांव में रहने वाले थे, तेरी बेटी भी मतलब हैदर को ब्याहने की बात चल रही थी, उसको यही बता दूँ मैं, वो एक नंबर का खड़ूस झूठ बोल रहा है, खाला आरोप लगा रहा है। और वहाँ के लोग ऐसे गिरे हुए लोग हैं जिससे कोई अच्छाई की उम्मीद कर नहीं सकते हम। उनको हमसे तकलीफ़ है, मेरे पति से तकलीफ़ है, हमारी खुशियों से तकलीफ़ है, क्योंकि आए दिन हमारी रील्स मिलियंस में जाती हैं तो वो वो देखते हैं तो उनको मिर्ची लगती है, जिसके कारण वो बकवास कर रहे हैं। बाकी ऐसी कोई सच्चाई थी नहीं, रक्शे वाला मेरा अब्बू था। और रही बात, वो पाकिस्तान में वो कुछ भी करेंगे, मुझे उनसे अच्छाई की उम्मीद है, वो कुछ भी बना सकते हैं, क्योंकि वो एक रिश्वतखोर देश है, वहाँ रिश्वत चलती है और ये चार पैसे देके कुछ भी कर सकते हो। हमें भाई तुम पे तो तुम पे टक्का भी विश्वास नहीं और टक्का भी तुम पे भरोसा नहीं, ना मुझको है ना भारत सरकार को होगा, क्योंकि तुम दुश्मन हो, तुम लोग विरोधी हो, तुम लोग लड़ने वाले हो, तुम लोग जहादी हो। तुम्हारी भाषा से भी लग रहा है कि तुम्हारे अंदर मेले कितनी आग है, कितनी मतलब गुस्सा है तुमको मेरे पे, क्योंकि मैं सनातन धर्म में आई हूँ और मैं यहाँ पे बहुत अच्छे से रह रही हूँ और हमारी रील्स मिलियन में जो वायरल होती हैं वो देख कर तुम लोग को मिर्ची लगती है। और मैंने यहाँ पे आकर ली थी, हमने छोटी सी टीवी होती थी वहाँ पाकिस्तान में हमारे पास, और ये मोबाइल एंड्रॉयड मोबाइल होते थे, कंप्यूटर कभी ना चलाया है ना देखा है ना कभी यूज़ करना ज़िंदगी में मुझे आता है। वो लोग बकवास कर रहे हैं आरोप, मुझे अपने बच्चों से ही टाइम नहीं था ज़िंदगी में से, कुछ और तो बाद, बाद में करते, कंप्यूटर तो बाद में, ये थोड़ा बहुत पबजी खेलते थे वो बच्चे घर में मैं काम काज करते हुए खेलते थे, बाकी ऐसा कंप्यूटर ये चीज़ें हम कभी ज़िंदगी में ना चलाई है ना कभी चलाने थे ना कभी मेरे पास थे भी सही। इस टाइप के होते हैं। पर ये जो नाम बता रही तो नाम का कोई शख्स का हम पता भी नहीं है। मेरे अब्बू गुलाम रज़ा थे, उनका ऑटो ज़रूर था, वो कभी हमें आइसक्रीम खिलाने ले जाते थे बाहर ऐसे, मतलब वहाँ वहाँ पे वो है पहलवान गोठ गांव शहर है छोटा सा, हरमपुरा से भिटियाबाद से पास में पहलवान गोठ शहर है, वहाँ बच्चों को थोड़ा झूला वूला खिलाने के लिए मैं और अब्बू अब्बू के रक्शे पे जाते थे, दो थोड़ी सी दूरी पे, एक किलोमीटर की दूरी पे, बस वहीं पे। और ज़िंदगी में किसी का रक्शा भी नहीं, ना हम कभी बाहर भी गए हैं। और जो मेरी कुछ फ़ोटो हैं जो मेरी मतलब बाहर निकलने की, वो हैदर के तलाक के बाद मैं एक दो बार अब्बू के साथ बच्चों को लेके गई थी, वही फ़ोटो हैं। और ये बकवास करते हैं, पता नहीं कैसी ऐसी एडिटिंग करके दिखा, कहते हैं ये तो ये है, ये तो ये है। तुम लोग को शर्म नहीं आती? मैं पाकिस्तान की बेटी तो हूँ, फिर भी इतने गंदे गंदे आरोप लगाते हैं मुझ पर।
तो उनको कुछ सोचना चाहिए। और मेरी भारत सरकार से हाथ दो जोड़ के रिक्वेस्ट है कि इन लोगों पे जांच बिठाई जाए जिस तरह की बकवास कर रहे हैं। मैं भी एक औरत हूँ, यहाँ महिलाओं की, औरतों की बहुत ही सम्मान इज्जत होती है, यहाँ देवी माना जाता है, तो मेरी भी इज्जत सम्मान का थोड़ा सा ध्यान रखा जाए। जिस तरह यूट्यूब पे बैठ के सरेआम मोमिन मलिक, ghulamhaider, कुछ और अन्य यूट्यूबर हमें बुरा भला कहते हैं। मैं धन्यवाद करना चाहूँगी अपने भाई डॉक्टर ए पी सिंह का। कहते हैं जिस तरह द्रौपदी जी का चीरहरण हो रहा था तो कृष्ण जी को उन्होंने बोला और कृष्ण जी उनकी मदद कर रहे, उस तरह मेरे भाई डॉक्टर ए पी सिंह मेरी ज़िंदगी में कृष्ण जी का रोल अदा कर रहे हैं। लोग मुझ पर गंदगी फैला रहे हैं और मुझे वो बचा रहे हैं। तो मैं अपने भाई का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी आपके चैनल के माध्यम से। वो पहाड़ बन के हमेशा मेरे दुख सुख में मेरा साथ देते हैं, उनका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी। वो वो अभी रिटायर भी हो चुके होंगे, वो इस्लामाबाद में करते थे। अब इस्लामाबाद कहाँ, कराची कहाँ, उनकी झूठ बोलने की हद तो देखिए आप, कहाँ इस्लामाबाद कहाँ कराची। हम ना कभी इस्लामाबाद गई, ना मैं कभी लाहौर गई, ना मैं कभी दूसरा कोई पाकिस्तान का शहर देखा। कराची, कराची से जैकबाबाद और खैरपुर, इन तीन शहर के अलावा मैंने कहीं ज़िंदगी में कोई शहर भी पाकिस्तान का नहीं देखा। आप डेटा निकालिए, मैं अपना नंबर दे सकती हूँ, मेरे नंबर में वो सारी चीज़ें आ जाती है, ईजिली आ जाती है, और मैंने दिए भी हैं। वो जो कह रहे हैं I T S में नंबर मेरे आज भी जी मेल, फेसबुक, मैसेजर सब कुछ आज भी जाँच पे मैंने खुद अपने हाथों से हमने पूरी रात बैठ के उनको कंप्यूटर में लॉगिन कराए थे। आज भी जो मतलब ये लोग बकवास करेंगे ये झूठ है, हम इसकी आईडी हम पे डेटा है, हम पे रिकॉर्ड है, तो दिखाओ। मेरे नाम से एक हज़ार से ज़्यादा आइडिया हैं। आप फेसबुक पे सर्च करोगे ना सीमा सचिन में खुद अपनी आईडी, जब हम किसी को फॉलो करवाते हैं ना यहाँ पे, तो हमें खुद की आईडी नहीं मिलती। इतने सीमा सचिन के नाम इतनी फेक अकाउंट है। तो वो कह रहा है कि सीमा सचिन की मेरे पास कॉल हिस्ट्री है, तो दिखाओ। मैं तो कह रही हूँ तुम दिखाओ। तुम लोग को यूं ही नंगा करती रहूंगी, जो तुम्हारी असलियत है यहाँ दिखाती रहूंगी। तुम जो ये झूठ का चोला पहन के बैठे हो वो कभी भी नहीं पहनने दूंगी। मैं तुम्हें सच्चाई तुम्हारे सामने ला के दिखाऊंगी। तुम हिंदुस्तान से कितनी नफरत करते हो, हिंदुस्तानियों से कितनी नफरत करते हो, ये भी पता है हमको। वो हिंदुओं को वहाँ पास तक बैठने नहीं देते और आज कह रहे हैं हम इतने अच्छे बन रहे हैं। तुम्हारी सारी हकीकत हिंदुस्तान को पता है। और जहाँ जो पीओके में जो ये हादसे हुए अभी टीवी में चल रहा था, वो भी हिंदुस्तान आना चाहते हैं इसी वजह से कि वहाँ इस तरह के जाहिल जहादी लोग रहते हैं, उनको जीने नहीं देते। मेरे साथ भी तो यही चल रहा था, जीने नहीं दे रहे थे मुझे। जब मैं हिंदुस्तान आई कुछ चैन की सांस ली है। उनको यही कहूँगी मैं यूपी में हूँ, उत्तर प्रदेश में हूँ, मेरा तुम लोग बाल भी बाका नहीं कर सकते। भाई मेरी भी तो सुनेंगी अदालतें, भारत की अदालतें मेरी भी तो सुनेंगी। मुझ पर जुल्म किए गए, मुझ पर अत्याचार किए गए, मुझे दुखी परेशान किया गया, फिर यूं ही छोड़ दिया गया चार बच्चे देकर। तभी मैं इतनी अकेली हो गई। फिर मेरे अब्बू मेरे साथ, उनकी डेथ हुई, फिर मैं यहाँ आई। जो मेरे साथ बुरा सलूक हुआ है वो मैं उनको बता दिखा तो नहीं सकती क्योंकि प्रूफ मेरे पाकिस्तान में है और पाकिस्तान के एक एक व्यक्ति मेरे खिलाफ है। मैं बता तो सकती हूँ कि हाँ ऐसा मेरे साथ हुआ था, समझा तो सकती हूँ कि ये ये जगह पे ये ये चीज़ें मेरे साथ हुई थी। तो मुझे भी अदालतों पे विश्वास है, मेरी मेरे बच्चों की सुनी जाएगी। हमें यूं ही पाकिस्तानियों के कहने पे हमें कोई सज़ा नहीं मिलेगी क्योंकि भारत सरकार इंसाफ करती है, यहाँ सब सच, सत्य सत्य की जीत होती है, सत्य विजेता होता है, तो हमें भी विश्वास है, हम भी लड़ेंगे केस। ये ऐसे तीन तलाक एक इंसान दो इंसान के सामने बैठ के दे देते हैं और औरत को फ्री कर देते हैं, खुद आज़ाद हो जाते हैं। इन्हीं शुरू से लेके रीत रिवाज चलता आया है। ऐसा नहीं कि अनोखी मेरी तलाक ऐसे हुई है, सबकी बहुत सारे वहाँ मिसालें हैं जिनकी तलाक, उसकी पहली पत्नी को तलाक दी, कोई तलाकनामा नहीं है। ये हमेशा से शुरू से लेके चलता आ रहा है, यूं ही तलाक दे दी, निकाल दी। तो इसमें प्रूफ की कोई बात ही नहीं। पका पाकिस्तान में एक ही प्रूफ बोलूँगी कि तीन तलाक आज भी चल रही हैं, तो कोई भी आदमी किसी भी समय तलाक दे के पत्नी को घर से निकाल देता, आज भी चल रही हैं। प्रूफ ये रही बस बच्चों की, तो बच्चे मेरे हैं, इन्होंने हमें हमें छोड़ दिया था, मेरे बच्चों को मुझे यूं ही छोड़ दिया था। उसके बाद जब मैं अकेली थी, फिर सचिन मेरी ज़िंदगी में आए, फिर कुछ सनातन धर्म की चीज़ें मुझे सचिन जी ने बताई, मैंने देखी। हालांकि कृष्ण जी को मैं शुरू से लेके ही मतलब मुझे चाहती थी, मुझे कृष्ण जी अच्छे लगते थे, उनकी एक राधा कृष्ण सीरियल चलता था, उसमें मुझे बहुत ही ज़्यादा उनकी स्टोरी अच्छी लगती थी। फिर मेरे ज़्यादा पता नहीं कि उनसे बहुत ज़्यादा मतलब अटैचमेंट हो गया, बहुत मैं चाहती बस सारा दिन कृष्ण राधा कृष्ण जी की मैं वो भजन सुनती थी। उसके बाद मेरी तय कर लिया कि मैं अब हिंदू बनना है मुझे, कुछ भी पाकिस्तान की बात है, यहाँ की नहीं, पाकिस्तान में मैं हिंदू बनी, पाकिस्तान में बच्चों के नाम चेंज किए, राज परी प्रियंका मुन्नी, और उसके बाद हम यहाँ आए। उसके तीन चार महीने बाद हम यहाँ आए, फिर हमने नेपाल में शादी करी, उसके बाद फिर मैं वापस गई, फिर मेरी मांग में सिंदूर, गले में मंगलसूत्र, बहुत सारे रील हैं जो डेट के साथ पाकिस्तान में पड़ी हुई है, वो सब थी। उसके बाद फिर मैं इंडिया I. उनको नंगा कर रही हूँ, उनकी औकात मैं उनको बता रही हूँ, पाकिस्तानियों की जो उनकी हकीकी औकात है वो उनको बता रही हूँ। इस वजह से वो बहुत ही आग बबूला हो गए हैं, उनको समझ में नहीं आता हम क्या करें क्या ना करें, जो भी मन में आता है वो बोल देते हैं। उनको इतना बताऊँ कि सोच समझ के बोला करो, यहाँ कोई बेवकूफ़ नहीं रहते, यहाँ सब समझदार रहते हैं। तुम पहले कहाँ गए थे, पहले कहाँ गए थे, अब क्यों जागे हो? पूरे एक साल के बाद तुम्हें याद आई है। पहले तो आ जाते, तुम इतने अच्छे सच्चे थे, तुम्हें पता था मैं ये हूँ मैं वो हूँ, तो तुम पहले आ जाते। जब एक चाल चली वो कामयाब नहीं हुई, फिर दूसरी चाल चली वो कामयाब नहीं, फिर तीसरी चाल चली कामयाब नहीं हुई, फिर चौथी, फिर अब पांचवी की ये चला रहे हो। तुम लोग साजिशें करते जाओ, हम यूं ही खुश रहेंगे, यूं मुस्कुराते रहेंगे और तुमको जलाते रहेंगे। दूसरी बात, उनको आग लगी है, हम इतने खुश हैं, वो हर तरह की चाल चल रहे हैं, उनकी चाल कामयाब नहीं हो रही, तो वो सोच रही हम करें तो क्या करें। उस बुढ़े को कहूँगी तू हैदर का अपना अपना रिश्तेदार था, हैदर और तुम लोग एक ही गांव में रहने वाले थे, तेरी बेटी भी मतलब हैदर को ब्याने की बात चल रही थी, उसको यही बता दूँ मैं, वो एक नंबर का खड़ूस झूठ बोल रहा है, खाला आरोप लगा रहा है। और वहाँ के लोग ऐसे गिरे हुए लोग हैं जिससे कोई अच्छाई की उम्मीद कर नहीं सकते हम। उनको हमसे तकलीफ़ है, मेरे पति से तकलीफ़ है, हमारी खुशियों से तकलीफ़ है, क्योंकि आए दिन हमारी रील्स मिलियंस में जाती हैं तो वो वो देखते हैं तो उनको मिर्ची लगती है, जिसके कारण वो बकवास कर रहे हैं। बाकी ऐसी कोई सच्चाई थी नहीं, रक्शे वाला मेरा अब्बू था। और रही बात, वो पाकिस्तान में वो कुछ भी करेंगे, मुझे उनसे अच्छाई की उम्मीद है, वो कुछ भी बना सकते हैं, क्योंकि वो एक रिश्वतखोर देश है, वहाँ रिश्वत चलती है और ये चार पैसे देके कुछ भी कर सकते हो। हमें भाई तुम पे तो तुम पे टक्का भी विश्वास नहीं और टक्का भी तुम पे भरोसा नहीं, ना मुझको है ना भारत सरकार को होगा, क्योंकि तुम दुश्मन हो, तुम लोग विरोधी हो, तुम लोग लड़ने वाले हो, तुम लोग जहादी हो। तुम्हारी भाषा से भी लग रहा है कि तुम्हारे अंदर मेले कितनी आग है, कितनी मतलब गुस्सा है तुमको मेरे पे, क्योंकि मैं सनातन धर्म में आई हूँ और मैं यहाँ पे बहुत अच्छे से रह रही हूँ और हमारी रील्स मिलियन में जो वायरल होती हैं वो देख कर तुम लोग को मिर्ची लगती है और।